सब्सक्राइब कीजिए टी एफ़ाई ट्रेवल चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट और ट्रेवल वीडियो देखने के लिए तो हेलो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे देश की आतरा करवाने वाला हूँ जिसे पूरी दुनिया में बहुत सुन्दर माना जाता है वैसे तो यह एक मुस्लिम देश है पर पहले के परशन इंपायर का हिस्सा हुआ करता था आपको बता दो कि यह एक लैंड लॉक देश है पर यहां पर आपको काफी नदिया देखने को मिल जाएंगी इस देश का लगबख असी प्रश्यत एरिया परवत चोटियों से घिरा हुआ है इस देश की लोगों के बारे में कहा जाता है कि वह बहुत ही ज़्यादा इमोशनल होती है यहां की महिलें बहुत ही ज़्यादा सुंदर होती हैं कि आप उनकी दराफा कर्शित हो जाएंगे पर इन्हें सदारन ही रहना पसंद होता है आज मैं आपको इस देश की यातना पर लेकर जा रहा हूँ उस देश में अलिकसेंडर दाकरे का चाप बहुत ही गहरा है इस देश पर रूस ने 200 साल से जादा राज़ किया इसलिए आपको सबसे जादा यहां पर रूस की ही विचार धारा नजाराएगी इस देश का बॉर्डर उत्तर में कजाकिस्तान, उत्तरपूर में किर्गिस्तान, औरव में तजीकिस्तान, दक्षिन में तुर्कमेनिस्तान और अफगानिस्तान से मिलता है इस खुबसुरा देश से जुड़ी बहुत सारी बाते हैं जो मैं आपको आज बताने वाला हूँ तो आज हम घुमने जा रहे हैं एश्या के देश उसको किस्तान में जी हैं दोश्तों तो चल्दी से अपने वैक्स पैक कर लीजिए क्योंकि ये देश और इस देश से जुड़ी बातें बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प हैं लेकिन सबसे पहले एक बार फिर से मैं आपको स्वागत करता हूँ हमारी चैनल टीफ़ाई ट्रैवल पर अगर आप मारे चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा और वीडियो को भी लास्ताक जरूर देखेगा ताकि आपको पूरी जांकारी मिल सके तो नमस्क्राइब दोस्तों मेरे नाम है निशान आप देख रहें टीफ़ाई ट्रैवल चलिए आज के वीडियो जलते से शिरू करते हैं तो दोस्तों उस्बेकिस्तान महद्दे इश्या का एक खूपसूरा देश है जो अपने प्राचीन इतिहास सुंदर वास्तुकला और विविद संस्क्रीती के लिए विश्व भर में जाना चाता है उस्बेकिस्तान का अधिकारिक नाम रिपबलिक आफ उस्बेकिस्तान है आपको बताने की इस देश के कोल जन संक्या करीब 3 करोड के आस पास है और यह दुनिया में सबसे ज़्यादा जन संक्या के मामले में 42 नंबर पर आता है उस्बेकिस्तान करीब 4,47,400 वर किलो मेटर में फैला हुआ है यह शेद्रफल के हिसाब से दुनिया का 56 वा सबसे बड़ा देश है यहाँ के 51 परसंट लोग शहर में रहते हैं और 49 परसंट लोग काउ में रहते हैं दोस्तों उस्बेकिस्तान के मौसम की बात करें तो यहाँ पर कर्मियों का टेमपरिचर 40 टिक्री तक चला जाता है और सर्दियों में यहाँ का टेमपरिचर माइनस 23 टिक्री तक नीचे चला जाता है उस्बेकिस्तान की राजदानी है ताशकन चोंकि यहां का सबसे बड़ा शहर है और सबसे खुबसूरत सिटी भी लेकिन आपको बताने कि 1968 में यहां पर काफी बड़ा भुकाम पाया था जिसमें हजारों लोग बेगर हो गए थे और ये शहर पूरी तरह परबाद हो गया था लेकिन अंत में एक बार फिर से इसे बसाया गया और आज ये इस देश की राजदानी है दोस्तों इस देश में कॉटन का बिजनस बड़े जोरों पर रहता है यहां से कॉटन का एक्सपोर्ट लगबग हर देश में किया जाता है आपको बता दें कि यहां पर हर साल कुछ महीने ऐसे भी आते हैं जब स्टूडेंट्स दॉक्टर्स और बाकी तरह तरह के सरकारी वरकर्स ये सरसरकार के लिए कॉटन फिल्ड में काम करते हैं और कॉटन को खेच से चुनते हैं तो है ना दोस्तो काफी अच्छी बार यहां पर कॉटन को वाइट गोल्ड भी कहा जाता है और कहा भी क्यों न जाए क्योंकि इस देश की इकॉनमी की गाड़ी इसी से तो चलती है आपको बता दो कि यहां के टोटल इंकम रिसूर्सिस में 7% का हिस्सा जो की कॉटन से आता है उस्बैकिस्तान के लोगों के बारे में कहा जाता है कि वो बहुत ही जादा emotional टाइप की होते हैं कहने का मतलब यह है कि यहां के लोग छोटी सी बात पर भी पुरा मान सकते हैं कई बार छोटी सी बात होने पर वो उसे बड़ा सा issue बना देते हैं यहां की लड़कियों के बारे में भी कहा जाता है कि अगर उसने एक बार अपना दिल किसी को दे दिया तो फिर वो हमेशा के लिए उसी की ही रहती है आपको बताने की उस्बेकिस्तान की अधिकारिक भाशा उस्बेक है यहां पर हर जगा उस्बेक भाशा बोली जाती है पर वैसे इस देश पर रूस का राज रहा है और वो भी 200 साल से ज्यादा इसलिए आपको यहां पर दूसरी सबसे जादा बोलने वाली भाशा रशन भी सुनने को मिल जाएगी वैसे आपको बता दो कि यहां पर आपको इंगलिस समझाने वाले लोग भी मिल जाएंगे उस्बेकिस्तान की संस्क्रिती और परंपरा के अनुसार बड़ों का अदर प्राचीन समय से चला आ रहा है उधारन के तौर पर उस्बेकिस्तान के बड़े भुजर्गों का बेहत आदर किया जाता है और वह उनसे कभी भी उची वाज में बात नहीं करते उस्बेक परंपरा के अनुसार सबसे सम्मानित अतिती को घर के प्रवेश्टवार से दूर बेठा कर आदर समान दिया जाता है तो वही क्या बात है दोस्तों आपको बता दें कि इस देशने भी कई तरना की कठनाईय सही है उननिसवी सदी में यह है बढ़ते हुए रूसी समराजे और 1924 में सौवेट संका सदस्य बना 20 जून 1990 को उस्बेकिस्तान ने अपनी राच्चे संपरता घोशिब की साल 1991 में सौवेट यूनिन के तूटने के बाद उस्बेकिस्तान ने अपनी सवतंतरता प्राप्त की और एक सविधाने गंतंतर बन गया उससे पहले तो इस देश पर किसी ना किसी देश ने बस राची किया हुआ था दोस्तों आपको बता दे कि उस्बेकिस्तान लगबग 80 टन सोना एक साल में ख़दानों में से निकालता है जो कि दुनिया में साथवे नमबर पर आता है उस्बेकिस्तान विश्व का दूसरा सबसे बड़ा कपास नर्याता तो है ही साथी साथ सोना, तेल, प्राकरतिक गैस और उरेनियम भी नर्यात करता है उस्बेकिस्तान पांचवा सबसे बड़ा कपास उतपादक देश है और इस देश की अर्थ विवस्ता में कपास की खेती का बहुत मत्व है कहते हैं कि यहां का सोना कहीं देशों में बहुत पॉपलर है आपको बतादे कि इस देश में ब्रेट काफी ज़ादा पॉपलर है इसलिए आपको कहीं तरह की ब्रेट यहां पर खाने को मिल जाएगी यहां के बारे में यह भी कहा जाता है कि अगर आप ब्रेट की शुकीन है तो यह देश आपके लिए किसी जन्नत से कम नहीं है यहां पर आपको सुबह से शाम तक कहीं तरह की ब्रेट से बनी चीज़ें खाने को मिल जाती है और वैसे भी यहां की गवर्मेंट इसका अब एक्सपोर्ट भी करने लगी है पलूफ पलूफ उसबेकिस्तान का नैशनल फूड है इसे बनाने के लिए चावल, प्यास, गाजर और मीट का इस्तेमाल किया जाता है कहीं लोगों की धारना ये है कि इस डिश का निर्मान महान सिकंदर के बावर्चियों दोबारा किया गया था हलाकि यहां के लोगों का यह भी मानना है कि इसे सबसे पहले यहां के ही लोगों ने बनाया था खेर छोड़िये किसने बनाया था और किसने नहीं बस एक बाद जान लीजिए कि ये खाने में होता है जवर्दस आब भी इसे एक बार ज़रूर खाईएगा अगर इस देश को खूनने चाहें तो ग्रीन टी इस देश का प्रतिदिन पिये जाने वाला लोग पिये पेबदात है उस्बैकिस्तान के लोगों को तरह तरह की भोजन करना पसाद है धरन के दोर पर इन लोगों के भोजन में इरानी, आरवी, भारती, रूसी और चीनी बेंजनों की चलक देखने को मिल जाएगी दोस्तों आपको बता दें कि टॉली सोनल ब्रेट उस्बैकिस्तान की एक पॉपलर ब्रेट है इसे यहाँ पर औबी नॉन या फिर सिर्फ नॉन के नाम से जाना जाता है यह ब्रेट दिखने में कोल होती है और इसे चाकू से नहीं हाथ से ही काटा जाता है इसके साथ चोड़ी खास बात यह है कि इसे कभी भी घर के बाहर नहीं फेका चाता अगर आपको लगता है कि यहाँ की लोग सिर्फ ब्रेट खाने से मतलब रखते हैं तो शायद नहीं क्योंकि इस ब्रेट की यहाँ पर एहमियत ही कुछ और है कोई भी इसे घर के बाहर फेक्तर नहीं दिखाई देगा आपको जानकर रहानी होगी कि जैसे भारत में धही खिला कर किसी अच्छे गाम के लिए जाया जाता है ताकि काम सबल हो वैसे ही यहाँ पर प्राचीन परमपरा केनुसा अगर कोई घर से बाहर यातरा पर जा रहा है तो उसे इस ब्रेट का एक टुकड़ा खाना होता है और बागी ब्रेट को जमी में काट दिया जाता है या कहिए छुपा दिया जाता है जब तक वो व्यक्ति खर वापिस ना लौट आए भाई क्या बात है सच में सब लोगों की सोच लगभा एज जैसी ही होती है पर तरही का अलग अलग वैसे आपको बता दूं कि एक और भी ब्रेट के हाँआ पर काफी खास है वो है लेपियौश का ब्रेट is bread को लेकर भी एक जीप मैं पूरी किसमत और तुक तरत का प्रतिग बन जाता है तो है ना दोस्तो काफी इंट्रेस्टिंग दोस्तो वसबेकिस्तान के बारे में एक बात बहुती फेमस है यहां के लोगों में खेल को लेकर बहुती क्रेज है यहां पर आपको सपोर्ट्स लिवर की कमी नज़न नहीं आएगी फुट्भॉल यहां की सबसे पॉपलर गेंग है वैसे यहाँ पर बच्चों में अलग अलग स्पोर्ट्स को लेकर बहुत क्रेज है इसलिए स्कूल से सभी स्पोर्ट्स को पर्मोट किया जाता है यहाँ की अन्यत पॉपलर स्पोर्ट्स में शामिल है तैनिस, चेस, बेसबॉल, जूडो, बासकेटबॉल और टाइकवेंडो उस बरकिस्थां के लोगों के बार में कहा जाता है कि वो पार के लोगों से जादा इंटरेक्ट नहीं करते कहने का मतलब यह है कि वो अपने ही लोगों से ज्यादा घुलते मिलते नजर आएंगे यहाँ पर अपनी प्राइवेसी को सबसे पहले रखा जाता है यहाँ पर अपनी फैमिली को ही सब कुछ माना जाता है अगर फैमिली आपके साथ है तो आप सबसे धनी है और फैमिली आपके साथ नहीं तो आपके पास कुछ भी नहीं है तो दोस्तों सोच तो यहां पर काफी अच्छी है दोस्तों आपको बता दूंगी उस्बेकिसान में वहां की संस्क्रिटिक एनुसाथ अबिबादन के लिए हाथ मिलाने की प्रता पुर्शों तक ही सीमित है लेकि एक उस्बेक महिला का अबिबादन करने के लिए यहां के पुर्शों को अपने दाइने हाथ को दिल पर रखकर नमन करते हुए करना होता है अगर आपने मैला को भी हाथ मिलाने के लिए आफर कर दिया तो यहाँ पर आपको गलत माना जाता है इसलिए तो कहा जाता है कि आप बस यहाँ की मैला को सिर जुका कर एक बेश कर सकते हैं चलिए फिर आप दोस्तों जान लेते हैं कि आप उस्बेकिस्तान में कौन कौन सी जगाओं पर खुम सकते हैं तो सबसे पहले हैं लेक चरवा ताशकन यह लेक दोस्तों उस्बेकिस्तान की सबसे पॉपलर लेक के रूप में जानी जाती है यहां का नजारा बहुत ही सुन्दर है और आपको यहां हजारों डूरे चुटी वले दिन देखने को मिल जाएंगे बाहर के देश से तो यहां लोग आते ही आते हैं साथ ही दोस्तों यहां पर लोगल लोग की भी भीड नजार आती है यह इस देश का सबसे पसंद किया जाने वाला और पेस्ट हॉलिडे डेस्टिनेशन माना चाता है क्योंकि अगर आप यहां घूमने जाएंगे तो आप भी कहेंगे कि यह डेस्टिनेशन है टॉप क्लास यहां पर आप अपने परिवार के साथ कुछ अच्छा समय बिता सकते हैं और लेक में तैर भी सकते हैं यहां पर आपको रहने के लिए होटल्स पे काफी अच्छी वराइटी मिल जाएगी नेक्स्ट दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री मेमोरियल ताशक्यान चलिए वब आपको दिखा देते हैं कि भारत और उस्बेकिस्तान के पेंच कितना गहरा रिष्टा है आप जब भी इस देश को खूमने चाहें तो एक बार लाल बहादुर शास्त्री मेमोरियल तो ज़रूर देखेगा यहां के लोगों में लाल बहादुर शास्त्री जी को लेकर बहुत इज़त है यहां के लोग यह मानते हैं कि जब किसी देश ने उनकी मदद नहीं की थी तो भारत ने ही दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाया था साथ यहां पर यह भी कहा जाता है कि यहां पर हिंदुस्तानी लोगों का दिल खोल कर स्वागित किया जाता है यह देखकर आप प्रेणित भी हो सकते हैं कि भारत ने वीस वारत भाव से दूसरे देश से दोस्ते की और साधी साथ उनकी मदद भी दोस्तो आप तो चानते ही हैं कि भारत में अभी तक कोई हाइस्पीड ट्रेन नहीं आई है वे भी शायद जल्द ही आजाए लेकिन अगर आपको उस्बेकिस्तन जाने का मौका मिलता है तो आप यहाँ की हाइस्पीड पुलेट ट्रेन में घूमने का अनंद ले सकते हैं आपको जानका रहरानी होगी कि यहाँ की हाइस्पीड ट्रेन की रफतार कुछ 200 से 300 किलोमेटर प्रती घंटे की है यह रेन लाइन 344 किलोमेटर लंबी है जो ताशकंद को समरकंद से चोड़ती है यह मार्थ 4 परांतों से होकर गुचरता है ताशकंद, सिर्दार लेओ, जिस हक और अंत में समरकंद इसलिए आपको घूमने में तो बड़ा ही मज़ा आने वाला है इस ट्रेन में आपको एकॉनमी क्लास, बिसनस क्लास और फर्स क्लास देखने को मिल जाएगी यह ट्रेन देश की रास्तानी ताशकंद से शुरू होकर समरकंद छोड़ती है अगर आप अपनी फैमली के साथ इस ट्रेन में सफर करने की सोच रहे हैं तो यकीन मानिये आपका सफर बहुती दिल्चस्प होने वाला है आमिर दिमूर म्यूजियम आमिर दिमूर म्यूजियम मत्य कालिन वास्तुबला की परंपराओं के अनुसार बनाया गया था यह आदुनिक आवशक्ताओं को संतुष्ट करता है इस संगहले का नीला खपोला समरकंद के कुरिय आमिर मकबरे से मिलता जूलता है यह म्यूजियम इतना पॉपलर और एट्रैक्टिव है कि सालाना दू मिलियन से अधिक विजिटर्स को अकरशित करता है यहाँ पर आपको 5000 से ज़्यादा अकला करितियां देखने को मिल जाएंगी जिसमें से 2000 से ज़्यादा परदर्शनी हॉल में देखने के लिए परदर्शित की गई है इनके हलावा कहीं ओमर भी जगाएं हैं जिने आप घूम सकते हैं जिन में शामिल है शारिज साप्स, खीवा, हस्तमाम स्क्वेर, कल्यान मॉस्क बुकारा एं डेगिस्तान स्क्वेर उस्बेकिस्तान जाने के लिए आपको दिल्ली या मुंबई से ताश्कंत की फ्लाइट्स असानी से मिल जाएंगी आप टर्किश शेरलाइंस को आनलेंग बुक कर सकते हैं यहां जाने के लिए यहां की ऑफिशल करनसी उस्बेकिस्तान सोम है करीबन 144 उस्बेकिस्तान मिलागर एक भारती रुपिय के बराबर होता है यहां जाने के लिए आपको टूरिस्ट विजा की जरूरत होगी और आप यहां का विजा काफी असानी से ले सकते हैं यहां का विजा आप डारेक्ट इमबैसी ऑफिस बेकिस्तान जो की न्यू डेली में है वहां पर आपको एप्लिकेशन सब्मिट करना होगा और फिर आपके पेपर्स चेक होने के बाद 15-20 दिन में विजा दे दिया जाएगा अगर आप चाहे तो किसी ट्रैवल एजनसी से भी अपना विजा लगवा सकते हैं या फिर यहां के लिए 5 या 6 दिनों का कम्प्लीट टूर पैकेज्ट बुक कर सकते हैं और इस देश को घूमने का आनंद ले सकते हैं तो उमेद करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो ची लगे तो लाइक कीजिए और कमेंट करकर अपने व्यूज शेयर कीजिए अगर आप नहीं है हमारे चैनल पर तो जल्दी से सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको न्यू वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें आप हुमें फेस्बुक उस्टाग्राम और ट्वीटर पर भी जॉइन कर सकते हैं सब्सक्राइब टिल देन गुद्बाइ टेक चेर बेसुछ बेपी और बेसेफ